हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे Centrifugal Pump के बारे में। Centrifugal pump. In the last video हमने डिस्कस किया था कि पंप क्या होते हैं, उनका यूज कहाँ कहाँ होता है, किस किन बेसिस में हम, किन फैक्टर्स के बेसिस में हम पंप को चूज करते हैं। हमने देखा था कि पंप दो तरह से, से क्लासिफाई किए जाते हैं। फर्स्ट हमने देखा था that are dynamic pump, centrifugal pump and second is reciprocating pump. तो Centrifugal Pump के बारे में आज हम डिटेल में देखेंगे। तो Centrifugal Pump भी हमारा क्या करता है, वाटर को कलेक्ट करता है, सक्शन करता है एंड डिलीवरी तक पहुंचाता है। जितना वाटर की हमें रिक्वायरमेंट होती है उसको डिलीवर करता है। तो that is a rotodynamic pump. Centrifugal pump को और क्या कहा जाता है, rotodynamic pump. And it has a wheel, इसमें एक रोटेटिंग व्हील होता है which rotates the water in casing, जो कि वाटर को क्या करता है, केसिंग के अंदर रोटेट करता है। क्योंकि वाटर रोटेट हो रहा है तो क्या होगा, एनर्जी लेवल इंक्रीज होगा and due to the combo of centrifugal energy, वहां सेंट्रीफ्यूगल एनर्जी प्रोड्यूस हो रही है एंड प्रेशर एनर्जी भी प्रोड्यूस हो रही है एंड जो काइनेटिक एनर्जी भी प्रोड्यूस हो रही है, उसके बेसिस पे क्या होगा, हमारा वाटर हमें डिस्चार्ज हेड पे मिलता है। तो बात करें Centrifugal Pump की, तो ये हमारे मोस्ट कॉमनली यूज्ड पंप होते हैं। क्यों? क्योंकि इनकी जो डिस्चार्ज कैपेसिटी होती है वो ग्रेटर होती है। बट कहीं ना कहीं Centrifugal Pump में जो लिफ्ट है दैट इज स्मॉल, जो सक्शन हमारा होता है, लिफ्ट जो है ये स्मॉल होती है। Centrifugal Pump हमारे प्रोड्यूस करते हैं हाई हेड को, डिस्चार्ज इसमें हमें लार्ज मिलता है। Centrifugal Pump में जो फ्लो रेट होता है स्टडी होता है। Centrifugal Pump की एफिशिएंसी हम कैसे चेक कर सकते हैं, तो क्यू अपॉन एच रेशियो होता है, that is discharge upon head ratio, जिनके बेसिस में हम Centrifugal Pump की एफिशिएंसी को बता सकते हैं। Centrifugal Pump के लिए जो फ्लोर एरिया है वो हमें कम रिक्वायर्ड होता रिक्वायर्ड होता है। ये क्या है, पॉजिटिव एस्पेक्ट्स हैं Centrifugal Pump के। इनकी मेंटेनेंस कॉस्ट जो है वो कम लगती है। बट कुछ ड्रॉबैक्स भी हैं, जैसे Centrifugal Pump सुटेबल नहीं होते हाई प्रेशर के लिए। Centrifugal Pump हमारे in case of leakage centrifugal pump work नहीं करता है। तो अगर आप देखेंगे कि Centrifugal Pump है तो फुल चैम्बर हमारा वाटर से फुल होना चाहिए। अगर when chamber is not full of with the water तो उसमें प्राइमिंग की हमको रिक्वायरमेंट पड़ती है, क्योंकि क्या होता है कि एयर आ जाती है एंड उसे हटाने के लिए हमें पहले पूरे पंप वापस से प्राइमिंग करनी पड़ती है before starting of the pump. तो ये कहीं ना कहीं ड्रॉबैक है Centrifugal Pump का। इसके अलावा आपको डिस्चार्ज इसमें लार्ज मिल रहा है, सो यू कैन यूज, और मोस्ट कॉमनली यूज्ड पंप हमारा Centrifugal Pump कहलाता है। बात करें Centrifugal Pump के स्ट्रक्चर की, तो आप देख सकते हैं Centrifugal Pump किस तरह का होता है, आपको फिगर में दिख रहा है। सेंटर में एक आई होती है। सबसे पहले आपका इनलेट सेक्शन होता है। इनलेट सेक्शन क्या करेगा, आपका Water को ऊपर लेकर आएगा। मान लीजिए ये आपका लेवल ऑफ Water है, तो यहाँ से क्या होगा, इनलेट सेक्शन लगा हुआ होगा। तो इनलेट सेक्शन को और क्या कहते हैं, सेक्शन कहते हैं। तो ये क्या करता है, पानी को ऊपर सक्शन करता है, जिससे कि क्या होता है, एक हेड प्रोड्यूस होता है जिसको हम कहते हैं सक्शन हेड। सेंटर में आपको दिख रही है आई, आई के आउटसाइड आपको दिख रहा है दैट इज ड्राइव शाफ्ट, एक शाफ्ट लगी हुई है। देन आपका बाहर इंपेलर वेन्स लगी हुई हैं। इंपेलर वेन्स जो है उसके आउटर में आपकी केसिंग होती है एंड आपका ये पूरा एक चैम्बर है जिसको हम क्या कहते हैं, वॉल्ट चैम्बर, और आपका आउटलेट बना हुआ है दैट इज फॉर डिस्चार्ज। तो Centrifugal Pump क्या करेगा, आपका इंपेलर जो है वो पानी को एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कराते हैं। आप देख रहे हैं कि इंपेलर आपको दिख रहा है, इंपेलर में वेन्स दिख रही हैं। ये वेन्स क्या कर रही है, Water को एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करा रही है, जिसकी वजह से क्या प्रोड्यूस हो रहा है, सेंट्रीफ्यूगल एनर्जी वहां पे प्रोड्यूस हो रही है। और हमारा Water जब आप नीचे देख रहे हैं तो ये सेक्शन का एरिया क्या हो रहा है, सेंट्रीफ्यूगल जो वोल्ट चैम्बर है इन द Centrifugal Pump, इसका एरिया क्या हो रहा है, बढ़ गया है। आप देखेंगे इंपेलर जो लगा हुआ है इसके ऊपर का पोर्शन का एरिया आपको थोड़ा सा कम दिख रहा है और नीचे वाला चैम्बर का एरिया क्या हो गया, बढ़ गया। तो यहाँ पर एरिया बढ़ेगा, साथ में आपका प्रेशर जो है वो भी बढ़ जाएगा और आपको प्रॉपर डिस्चार्ज यहाँ पर मिल जाता है। तो इस तरह से Centrifugal Pump की वर्किंग होती है। अगर Centrifugal Pump में एक से ज्यादा इंपेलर लगे होते हैं तो हम इसको कहते हैं, we can say two और मोर इंपेलर्स अगर Centrifugal Pump में है तो इसको हम कहते हैं multi stage centrifugal pump, multi stage centrifugal pump. Here some key details about centrifugal pumps we will discuss, like impeller की बात करते हैं, आप फिर डायग्राम में देख सकते हैं इंपेलर। इंपेलर में क्या है, इंपेलर वेन्स लगी हुई हैं। ये इंपेलर क्या है, एक रोटेटिंग कंपोनेंट होता है पंप के अंदर का, दैट इज जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है इम्पार्ट करने के लिए energy in the fluid, fluid में एनर्जी को इम्पार्ट कर रहा है। एंड इसमें जो हमारी कर्व्ड ब्लेड्स, ब्लेड्स लगी हुई हैं, ये क्या कर रही है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में Water को मूव करा रही है after the suction of Water, जिससे कि पानी क्या कर रहा है, मूव कर रहा है और इसमें प्रोड्यूस हो रही है सेंट्रीफ्यूगल एनर्जी और एंड then हमको क्या मिलता है, डिस्चार्ज मिलता है। इंपेलर के आउटसाइड हमारी क्या होती है, एक शेल होती है जिसको कि कहते हैं casing. It is a stationary cell, shell. ये क्या करती है, ये हेल्प करती है Water को गाइड करने के लिए, पंप के अंदर Water को गाइड करती है कि किस डायरेक्शन, कैसे Water को फ्लो करना है और कन्वर्ट करती है काइनेटिक एनर्जी को टू द प्रेशर एनर्जी। क्या कर रही है ये, काइनेटिक एनर्जी को प्रेशर एनर्जी में कन्वर्ट कर रहा है। कौन कर रहा है, तो आपके जो केसिंग है ये Water को, फ्लूइड को क्या कर रही है, एक पाथ प्रोवाइड कर रही है। इसके बाद हम बात करते हैं सक्शन पोर्ट्स की। तो सक्शन पोर्ट्स क्या होते हैं, जैसे मैंने आपको ये बताया कि आपका Water लेवल है तो यहाँ से आपको पानी को क्या करना है, सक्शन प्रोवाइड करना है पंप तक पहुँचाने के लिए। एंड जब Water यहाँ पर आपका सेंट्रीफ्यूगल एनर्जी प्रोड्यूस होगी, Water मूव करेगा तो आपको क्या होगा, यहाँ प्रेशर इंक्रीज होगा और आपका Water, हम रफ डायग्राम में समझे तो यहाँ से ये सक्शन हुआ, Water यहाँ पर मूव करेगा एंटी क्लॉकवाइज एंड देन आपका क्या होगा, यहाँ पे हाई हेड, प्रेशर हेड के साथ Water क्या निकलेगा, बाहर निकलेगा। तो इसको हमने क्या बोल दिया, सक्शन पोर्ट बोल दिया। एंड यहाँ पर हमारा क्या होगा, जो कि जहाँ आपका डिस्चार्ज मिल रहा है उसको हम बोलेंगे डिस्चार्ज पोर्ट। तो इस तरह से Centrifugal Pump में हमारे टू मेन पोर्ट्स होते हैं जिसको कि हमने क्या नाम दिया है, सक्शन पोर्ट, जो, जो जिसका काम क्या है, टू ड्रॉ द Water, जो कि क्या कर रहा है, पंप से Water फ्लूइड को ड्रॉ कर रहा है। And discharge port, discharge port हमारा क्या कर रहा है, प्रेशर के साथ फ्लूइड को एक्सपेल्ड कर रहा है, बाहर निकाल रहा है। इसके अलावा पंप में, Centrifugal Pump में और क्या चीजें होती है, तो शाफ्ट लगी होती है। अब क्योंकि Water को सक्शन किया, Water को यहाँ से सक्शन करके ऊपर लाया, तो यहाँ पे क्या होगी, एक शाफ्ट होगी जो कि कनेक्टेड होती है मोटर के साथ, और ये क्या कर रही है, रोटेशन प्रोवाइड कर रही है इंपेलर को। देन एक मोटर भी लगी होती है, ये मोटर क्या कर रही है, centrifugal pumps are powered by motor, electric motor से ही क्या मिल रही है, इन Centrifugal Pumps को पावर मिल रही है, और उस पावर के थ्रू ही वो शाफ्ट क्या कर रही है, इंपेलर को घुमा पा रही है, जिसकी वजह से पानी क्या हो रहा है, तेजी से वहाँ पे रोटेट कर रहा है, एनर्जी प्रोड्यूस कर रहा है और उसे हम बाहर निकाल पा रहे हैं। तो ये जो मोटर है ये हमारी क्या करती है, प्रोवाइड करती है एनर्जी को टू द इंपेलर। इस तरह से Centrifugal Pump जो है हमारा वर्क करता है। अब हम बात करें टाइप्स की, तो कुछ टाइप्स होते हैं Centrifugal Pump के।
The first type is the single stage pump. जब हमारा Centrifugal Pump में सिर्फ एक ही इंपेलर लगा होता है, इंपेलर हमने पढ़ा अभी, देखा आपने किस तरह से होता है, कुछ इस तरह से होता है। So there is a difference between impeller and runner. Runner क्या करता है, इंपेलर यहाँ पे हमारा क्या कर रहा है, ये घूम रहा है जिसकी वजह से ये पानी को घुमा रहा है। और रनर क्या होता है स्टूडेंट, आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ सकता है एग्जाम में। रनर क्या करता है, रनर की वजह से आपकी क्या होती है, टरबाइन की वेव, जो ये टरबाइन में लगी होती है रनर की वेन्स, ये मूव करती है वाटर की वजह से। और हम यहाँ क्या कर रहे हैं, इंपेलर प्रोवाइड किया है। इंपेलर क्या करता है, वाटर को मूव कराता है। तो सिंगल स्टेज पंप में एक ही इंपेलर लगा हुआ होता है, तो हम उसको क्या बोलेंगे, फर्स्ट हमारा टाइप हो जाएगा single stage pump, centrifugal pump. इसके अलावा सेकंड होता है हमारा मल्टी स्टेज। तो जब आपका मल्टीपल इंपेलर्स लगे होंगे सीरीज में तो आप उसको क्या बोलेंगे, मल्टी स्टेज Pumps बोलेंगे। अब हम समझ सकते हैं कि ये तो हमारा प्रेशर ही प्रोड्यूस कर रहा है, रोटेट होके सेंट्रीफ्यूगल प्रेशर, सेंट्रीफ्यूगल एनर्जी। तो जब हमें प्रेशर को बढ़ाना है तो हम क्या करेंगे, सीरीज में Pumps को के अंदर इंपेल, इंपेलर्स को प्रोवाइड करेंगे, मल्टीपल इंपेलर्स को, और उस पंप को हम क्या बोल देंगे, मल्टी स्टेज Centrifugal Pump. इसके अलावा हमारे पास थर्ड होता है that is horizontal pumps. Second था हमारा मल्टी स्टेज, थर्ड हमारा क्या होता है, हॉरिजॉन्टल पंप। हॉरिजॉन्टल पंप क्या होते हैं, जिसमें शाफ्ट जो है वो हॉरिजॉन्टली लगी हुई होगी, उसे आप बोलेंगे horizontal pump. And fourth is vertical pump. Vertical pumps, vertical pumps में जो शाफ्ट है आपकी वो वर्टिकली प्लेस्ड होती है। तो इस तरह से हमने समझा कि Centrifugal Pumps वाइडली यूज होती है डिफरेंट इंडस्ट्रीज में एंड डिफरेंट सेक्टर्स में, जहां पे फ्लूइड के फ्लूइड को हमें क्या करना हो, ट्रांसफर करना हो, मतलब एक हेड से दूसरे हेड तक पहुंचाना हो, तो वहां पर हम क्या यूज करते हैं, Centrifugal Pumps का यूज करते हैं। इसके अलावा हम कह सकते हैं कि सर्कुलेशन के लिए, वाटर के सर्कुलेशन के लिए, वाटर को प्रेशर बूस्टिंग के लिए हम Pumps का, Centrifugal Pumps का यूज करते हैं। बेसिकली हम बात करें तो हमें क्यों रिक्वायरमेंट है अभी ENVIRONMENTAL ENGINEERING में Centrifugal Pumps को पढ़ने की, to the water, for the water supply system. जो हमारा Water Supply सिस्टम हम पूरा डिजाइन करेंगे उसमें हमें पंपिंग की भी कॉस्ट को इंक्लूड करना पड़ता है, इसीलिए हमें पंप को पहले ही समझना होता है। साथ ही साथ वेस्ट Water Treatment प्लांट्स में भी पंप का यूज होता है। जब हमारा वेस्ट प्रोड्यूस हुआ, इस पानी को हमने यूज किया, देन हमारा वेस्ट प्रोड्यूस हुआ, तो उसके ट्रीटमेंट के प्लांट्स में भी हमें किसकी रिक्वायरमेंट पड़ती है, Pumps की रिक्वायरमेंट पड़ती है। इसके अलावा various industries like oil and gas, chemical processing, इन सभी में भी हमें Centrifugal Pump की एप्लीकेशन देखने मिलती है। बात करें एफिशिएंसी की, तो Centrifugal Pump ऐसा पंप है जो कि आपको हाई एफिशिएंसी प्रोवाइड करता है। इसका एप्लीकेशन की अगर हम बात करें तो moderate to high flow rate के लिए हम इसको यूज करते हैं, whereas relatively low discharge pressure आपको यहाँ पर मिलता है। तो ये एक बहुत ही एफिशिएंट पंप है जिसको कि हम नाउअडेज यूज करते हैं। तो that, that is all about the centrifugal pump. In the next video we will discuss the second pump which is the reciprocating pump. Thank you.